Guys T twenty world cup start हो चुका है और कल पहले ही मैच में हम लोग क्लीन स्वीप मार चुके हैं। जी हाँ, कल मैंने आपको वीडियो दिया था वेस्ट इंडीज और पीएनजी के मैच का, जिसमें जो कुछ मैंने वीडियो में बोला था पूरा मैच वैसे ही किया है। अब जिन लोगों ने कल मेरा वीडियो देखकर टीम बनाई होगी उन्होंने लाखों रुपए कल के मैच में विन किया होगा। क्यों? क्योंकि भाई कल जो कुछ मैंने वीडियो में बोला था वही हुआ था। पीएनजी की तरफ से मैंने आपको बोल दिया था कि आपके असद वाला, आपके सेसेबाओ, आपके अमीनी और आपके अली, ये टॉप परफॉर्मर होंगे। अब इनमें से तीन सबसे बढ़िया परफॉर्म करने वाले प्लेयर हैं। सेसेबाओ ने हाफ सेंचुरी मारी, असद वाला ने दो विकेट निकाले प्लस रन भी बनाए, और अली नाओ ने एक ओवर मेडन और एक एलबीडब्ल्यू आउट किया। मतलब एक तरफा कल उन लोगों ने विन किया जिन्होंने मेरा वीडियो देखा। और वेस्ट इंडीज की तरफ से मैंने आपको बोल दिया था कि वेस्ट इंडीज अगर पहले बॉलिंग कराए तो भाई वेस्ट इंडीज के बॉलर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन कर देना। सबसे ज्यादा पॉइंट किसने दिए? रसल और आपके जोसेफ ने। कहां से? बॉलिंग से। तो यही होता है, अगर आप मेरा वीडियो देखकर टीम बनाते हो तो भाई आपकी जीत पक्की होती है। आज टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का चौथा मैच खेला जाएगा श्रीलंका और साउथ अफ्रीका के बीच में, जो कि स्टार्ट होगा शाम को आठ बजे। अगर आपने इस मैच में विन करना है, आपने कल की तरह इस मैच में अच्छी टीम बनानी है, प्रॉफिट कमाना है, तो भाई ये वीडियो पूरा देख लेना शुरू से लेकर आखिर तक। जो लोग वीडियो देख लेंगे और वीडियो देखकर टीम बनाएंगे वो कल की तरह इस मैच में एक बार फिर से अच्छी टीम बना करके लाखों रुपए इजीली विन कर लेंगे। गाइस श्रीलंका और साउथ अफ्रीका का मैच, मैच स्टार्ट होगा रात को आठ बजे। यहां पर मैं आपको हर एक चीज बता दूंगा कि मैच में होगा क्या, कौन सी टीम मैच जीतेगी, कौन कौन से प्लेयर है जो रन बनाएंगे, जो विकेट निकालेंगे, किस किस प्लेयर को आपने अपनी टीम में रखना है, किसको कैप्टन करना है, किसको वाइस कैप्टन करना है। लेकिन एक चीज नहीं बता पाऊंगा, जो मेरी फाइनल टीम होगी आपको पता है वो अभी मैं नहीं बना सकता। जिस टीम के साथ मैंने कल खेला, जिस टीम के साथ मैंने कल विन किया, वो फाइनल टीम सिर्फ और सिर्फ टॉस के बाद बनती है, जब आपके सामने प्लेइंग इलेवन आ जाती है। तो जो मेरी टॉस के बाद फाइनल टीम होगी, जिसके साथ मैं खेलूंगा, जिसके साथ मैं लाखों रुपए इस मैच में भी इन्वेस्ट करने वाला हूं, वो आपको मिलेगी सिर्फ और सिर्फ मेरे टेलीग्राम चैनल पर। FANTASY CRICKET GURU Telegram channel है, ग्यारह लाख छियासठ हजार के आसपास लोगों ने ज्वाइन किया हुआ है। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहले टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो, क्योंकि यहां पर आपको free giveaway, free tips, free team और बहुत सारी चीजें आपको फ्री मिलती हैं। ग्यारह लाख से ज्यादा लोगों ने ज्वाइन किया हुआ है। अगर आपने नहीं किया तो किस चीज का वेट कर रहे हो? तो भाई जाओ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, comment सेक्शन में लिंक से सबसे पहले टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो, ठीक है। अगर लिंक से ज्वाइन नहीं हो रहा तो आप टेलीग्राम पे सर्च करो FANTASY CRICKET GURU, आपको साढ़े ग्यारह लाख से ज्यादा सब्सक्राइबर वाला ब्लू टिक वेरीफाइड चैनल मिलेगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। उसके बाद आपको टॉस के बाद यहाँ फ्री टीम मिल जाएगी। उम्मीद करता हूं आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लिया होगा, नहीं करा है तो अभी भी जाकर कर लीजिए। अब गाइस आगे हम बात कर लेते हैं आज के इस मैच में आपके लिए क्या कुछ खास ऑफर्स हैं। कहां भाई MyMaster11 ये जो आपको ऑफर देता है, तो इस मैच में एक बार फिर से जैसे आईपीएल में आपको MyMaster11 रोजाना पचास हजार रुपए का फ्री गिव दे रहा था, यहां पर इस वर्ल्ड कप में भी इन्होंने ठान लिया है कि हमने वर्ल्ड कप के हर मैच में पचास हजार रुपए फ्री में बांटने हैं।
तो भाई मैंने आईपीएल में ही बोला था कि अगर आपको फ्री में पैसे कमाने हैं, आपके पास फैंटेसी खेलने के लिए पैसे नहीं है, तो MyMaster11 app download कर लो, क्योंकि यहाँ पर आपको रोजाना फ्री में पचास हजार रुपये कमाने का मौका मिलता है। तो जिन्होंने अभी तक MyMaster11 app को डाउनलोड नहीं किया है, साइन अप नहीं किया है, जाओ मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, comment सेक्शन में, दोनों जगह पर मैंने MyMaster11 app का लिंक दे रखा है। आप लिंक पर क्लिक करो, डाउनलोड करो, डाउनलोड करके साइन अप करके इस मैच में टीम बना करके फ्री को ज्वाइन कर लो। अगर जीत गए तो भाई पैसे आपके, और नहीं जीते तो आपने कौन सा एंट्री फीस पे करी थी, फ्री में ही तो मिल रहे थे, ठीक है। और साथ ही साथ आपको पता है ये तो फ्री हो गया, जो लोग हाई इन्वेस्टर्स हैं, जो लोग ज्यादा पैसा लगाते हैं फैंटेसी में, अगर आप ड्रीम इलेवन वगैरह पे अपना पैसा बर्बाद कर रहे हो तो भाई छोड़ दो, इधर आओ MyMaster11 पे। क्यों? क्योंकि एक करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड ये इस वर्ल्ड कप में भी लेकर आए हैं, जिसमें आपको यहां तक टॉप फाइव को ये लोग कार दे रहे हैं और एक एक कार की कीमत लगभग बीस लाख पच्चीस लाख रुपए है। उसके बाद आपको बाइक्स मिल रही हैं और नीचे आप चले जाओगे तो आपको इसी तरीके के बहुत सारे प्राइज मिलने वाले हैं। तो जिन्होंने अभी तक MyMaster11 app को साइन अप नहीं किया है तो भाई आओ खेलो, और यहाँ पर जीतना तो बहुत ही आसान है, क्योंकि आप अगर आप स्मॉल लीग खेल रहे हो, आप बहुत एवरेज टीम के साथ भी यहाँ पर बहुत सारा प्रॉफिट कमा सकते हो, ठीक है। उम्मीद करता हूँ वैसे तो आप लोगों ने साइन अप कर रखा होगा, नहीं किया है तो कर लो और इन सारे ऑफर्स का फायदा उठाओ। अब गाइज आगे हम बात कर लेते हैं आपसे ग्राउंड के बारे में। तो भाई ये ग्राउंड है, आपको पता है पहली बार पहली बार ऐसा हुआ है कि तीन महीने में कोई ग्राउंड तैयार हुआ है। तो एकदम नया ग्राउंड है, यहां पर अभी तक कोई मैच खेला नहीं गया है। अब पिच कैसी होगी थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं कि जो ये पिच है ये बनाई गई है कैसे। इसके लिए जो मिट्टी है पिच बनाने के लिए वो एडिलेड से इंपोर्ट की गई है। तो एडिलेड की जैसी पिचेस होती है मेरे हिसाब से वैसी पिच होने वाली है। यहाँ पर थोड़ा सा पेसर्स को हेल्प मिलेगी और बाउंसी पिच होगी तो थोड़ा सा बैटिंग भी यहाँ पर आसान हो सकती है। बाकी फाइनल पिच रिपोर्ट हो क्या होगी वो तो आपको टॉस के टाइम पर ही पता चलेगी और पहला मैच होने के बाद असल में पिच समझ में आएगी, ठीक है। तो फाइनल पिच रिपोर्ट के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा। अभी चूंकि मेरे पास कोई रिपोर्ट है नहीं कि पिच कैसी है, कैसा बिहेव करेगी, तो इसलिए मैं फाइनल पिच रिपोर्ट नहीं बता सकता, तो इसके लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा। अब गाइस आगे बात करें मैच प्रिडिक्शन की, तो मेरे हिसाब से इस मैच को साउथ अफ्रीका जीतने वाली है। जैसे कल मैंने बोला था वेस्ट इंडीज जीतेगी, आज वैसी साउथ अफ्रीका को बोल रहा हूँ, साउथ अफ्रीका जीतने वाली है। तो अगर आप कहीं बैटिंग पर पैसे लगा रहे हो तो आप साउथ अफ्रीका की तरफ से लगा सकते हो, और अगर आप फैंटेसी की टीम बना रहे हो तो भाई फैंटेसी में भी साउथ अफ्रीका को फेवर करते हुए अपनी टीम बनानी है। तो ये हो गया मैच प्रिडिक्शन। बाकी बात कर लेते हैं फ्री गिव अवे। तो इस मैच में एक बार फिर से मैं आपको टेन थाउजेंड रुपीज का फ्री गिव अवे दे रहा हूँ। करना क्या है, कुछ नहीं करना, जस्ट आपने बताना है कि इस मैच में आपके क्विंटन डिकॉक कितने रन बनाने वाले हैं।
ठीक है। अब आप जाओ comment सेक्शन में और hashtag S L versus S A type करो और जो भी आपको लगता है कि क्विंटन डिकॉक रन बनाएंगे वो एग्जैक्ट नंबर अपने comment में बता दो। अगर आपका नंबर सही हुआ, आपका प्रेडिक्शन सही हुआ और आपके comment में ज़्यादा लाइक हुए तो आपको मेरी तरफ से फ्री में दस हज़ार रुपये का गिफ्ट मिल सकता है। जाओ भाई सोच के आ रहे हो तुक्का ही मार दो, हो सकता है तुक्का ही सही बैठ जाए, ठीक है। लेकिन वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना जरूरी है, अदरवाइज आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। तो आप गाइस आगे हम बात कर लेते हैं प्लेइंग इलेवन की। तो सबसे पहले हम देखेंगे यहां पर आपके श्रीलंका की प्लेइंग इलेवन। तो इसमें आप देखिए पथुम निसांका और कुशाल मेंडिस ओपनिंग करेंगे, ठीक है। और उसके बाद आपके कमिंदु मेंडिस हैं, ठीक है। फिर आते हैं आपके चरित असलंका, वनिंदु हसरंगा, फिर आपके अंजला मैथ्यूज और दसुन सनाका। यहां तक इनके पास बैटिंग है, ठीक है। फिर महेश तीक्षणा इनके राइट आर्म ऑफ ब्रेक बॉलर हैं, दिलशान मधुशंका हैं, मदीशा पतिराना है, नुआन तुषारा हैं। तो ये तीन इनके पास पेसर्स हैं और इसमें Dilshan Madushanka left arm fast medium है, बाकी दो राइट आर्म फास्ट मीडियम है। और इन दोनों को तो आपने आईपीएल भी खेलते हुए देखा होगा, ये मुंबई की तरफ से खेल रहे थे, चेन्नई की तरफ से खेल रहे थे, ठीक है। अब अगर हम इनके स्पिनर्स देखें तो तीक्षणा, भाई तीक्षणा को आपने चेन्नई की तरफ से खेलते हुए देखा होगा, और वनिंदु हसरंगा हालांकि हैदराबाद की टीम में थे बट इस आईपीएल नहीं खेल पाए थे। तो ये इनका बॉलिंग अटैक है, दो स्पिनर तीन पेसर। अब साइड में कौन से बॉलर्स हैं, तो भाई ये देखो ये राइट आर्म ऑफ ब्रेक बॉलर है, ये लेग स्पिनर है, और सामने साउथ अफ्रीका के पास मैक्सिमम जो प्लेयर है वो राइट हैंड बैट्समैन है। तो अगर इनको लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स की जरूरत पड़ी तो आपके कमिंदु मेंडिस को एक दो ओवर बॉलिंग मिल सकती है, ठीक है। इसके अलावा अगर इनको एक्स्ट्रा मीडियम पेसर की जरूरत पड़ी, जैसे कि नई पिच है और एडिलेड की पिच है, तो हो सकता है पेसर्स को थोड़ी सी एक्स्ट्रा हेल्प मिल जाए, तो वहां पर फिर इनके पास दसुन शनाका है, जिन्होंने लास्ट मैच में जो वार्म अप खेला गया था उसमें भी शायद तीन या चार विकेट निकाले थे, I think चार विकेट निकाले थे आयरलैंड के अगेंस्ट। तो इनको भी यूज किया जा सकता है बॉलिंग में, वो डिपेंड करेगा पिच के ऊपर कि पिच कैसे बिहेव करती है। तो इसीलिए पिच रिपोर्ट जानना आपके लिए बहुत जरूरी है, और पिच रिपोर्ट मैं आपको टेलीग्राम पे टॉस के टाइम पे दे देता हूं। अब गाइस इस टीम में अगर हम देखें तो डेथ में आपके हमेशा की तरह पतिराना कराएंगे जैसे चेन्नई के लिए करते आए, और मेरे हिसाब से दूसरे जो डेथ के बॉलर होंगे वो नुआन तुषारा होंगे। दिलशान मधुशंका ज़्यादातर बॉलिंग स्टार्टिंग में करा देते हैं। अब गाइस इस टीम में अगर हम देखें तो इनके पास लेफ्टीज बहुत सारे हैं नहीं, ये दो लेफ्टीज हैं, बाकी सारे के सारे राइट हैंड बैट्समैन हैं। अब ये सारी चीज़ें हो गई। फिलहाल हम देख लेते हैं कि मैंने इस टीम में से किस किस प्लेयर को लेना है। भाई मैं पथुम निसंका को लूंगा क्योंकि मेरे हिसाब से इनसे अच्छा बैट्समैन इस वक्त श्रीलंका की टीम में नहीं है। आप टी ट्वेंटी खेल लो, आप ओडीआई खेल लो, हर जगह बंदा परफॉर्म करता है। उसके बाद फिर आप कुशाल मेंडिस को ले सकते हो विकेट कीपर में, लेकिन मैं कमिंदु मेंडिस को लूंगा। ये थोड़ा सा आपको बॉलिंग में कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट दे सकते हैं अगर जरूरत पड़ी, जैसे कि सामने राइट हैंड बैट्समैन है, बैटिंग तो ठीक ठाक करते ही हैं। उसके बाद मैं असलंका को नहीं लूंगा, ये राइट आर्म ऑफ ब्रेक बॉलर है, क्योंकि अगर extra right arm off break bowling की जरूरत पड़ी तो इनको नहीं मिलेगा। भाई इनके पास ऑलरेडी एक राइट आर्म ऑफ ब्रेक बॉलर है, वह सामने लेफ्टीज बहुत कम है, आपके डिकॉक और मिलर ही हैं। उसके बाद वनिंदु हसरंगा को मैं टीम में लूंगा, ये मेरे तीन प्लेयर हो गए। फिर यहाँ पर मैं आपके जाऊंगा किसके साथ में, पतिराना के साथ में। मैं सिर्फ चार प्लेयर इस टीम से ले रहा हूँ, बाकी आप ले सकते हो तुषारा को और मधुशंका को।
अब मैं क्यों नहीं ले रहा, आगे आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। भाई देखो पथुम निशंका को मैं क्यों ले रहा हूँ, जैसे मैंने बोला कि ये इस वक्त श्रीलंका की टीम का सबसे टॉप के प्लेयर्स में से है। श्रीलंका में एक टी वर्ल्ड कप के लिए एक सीरीज हुई थी छोटी सी, उसमें इन्होंने तीनों मैचों में ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया था और वार्म अप मैचेस में हालांकि इनका टॉप ऑर्डर दोनों मैचेस में कोलैप्स रहा था, तो ये भी थोड़ा सा कुछ खास परफॉर्मेंस कर नहीं पाए थे। इस टीम के अगेंस्ट एक मैच खेला, उसमें बेहतर बनाए, सबसे अच्छा परफॉर्मेंस है साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट इस प्लेयर का, जो अभी स्क्वाड इनका है श्रीलंका का। आप कुशाल मेंडिस को देख लो, इनका ये जो लीग हुई थी श्रीलंका में उसमें तो ठीक ठीक रहा है, लेकिन हेड टू हेड देखो भाई दो का एवरेज है। आप चहल को उठा लेगो, चहल का भी इतना खराब परफॉर्मेंस नहीं होगा किसी टीम के अगेंस्ट जितना कुशाल मेंडिस का है। उसके बाद आप देखिए आपके कमिंदु मेंडिस, इनका दो वार्म अप मैचेस में एक में इन्होंने बॉलिंग कराई थी, इस मैच में एक विकेट भी मिला था, इस मैच में बॉलिंग नहीं कराई थी और बैटिंग में भी जीरो आउट हो गए थे, ठीक है। उसके बाद अगर हम हेड टू हेड देखें तो हेड टू हेड में चार मैचों में इन्होंने बावन रन बनाए, सिर्फ तेरह का एवरेज रहा है, कुछ खास परफॉर्मेंस इनका भी नहीं रहा है। जैसे मैं आपको बोल रहा हूँ कि बैटिंग में सिर्फ और सिर्फ आपके पथुम निशंका अच्छा करते हैं, बाकी इसके अलावा किसी का कुछ खास है नहीं हेड टू हेड में। अब चरित असलंका को देखो, इनका भी हेड टू हेड क्या है, सिर्फ तेरह का एवरेज है। रिसेंट आप देख लो, रिसेंट भी कुछ खास है नहीं। और इन्होंने जो साउथ अफ्रीका मतलब श्रीलंका में जो लीग हुई थी वर्ल्ड कप के लिए, उसमें भी इन्होंने कुछ खास किया नहीं बैटिंग में, ठीक है, तो इसलिए मैं इनको भी नहीं ले रहा। अब वनिंदु हसरंगा, भाई ये टॉप क्लास प्लेयर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों श्रीलंका की तरफ से बढ़िया करता है और कैप्टन वाइस कैप्टन की इस मैच में सबसे बढ़िया चॉइस होगा, ठीक है। हेड टू हेड में भी आप देख लो चार मैचों में छह विकेट लिए हुए हैं, हालांकि बॉलिंग बैटिंग में उतना अच्छा किया नहीं है, लेकिन फिर भी जिस तरीके से रिसेंट में बैटिंग में अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, उम्मीद है इस मैच में भी कम से कम बीस पच्चीस रन बना देंगे। एंजेलो मैथ्यूज, इनका परफॉर्मेंस एवरेज है, बहुत अच्छा नहीं कह सकते, बहुत बुरा नहीं कह सकते, और हेड टू हेड में बीस का एवरेज है, जो कि मेरे हिसाब से कुछ खास है नहीं, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि हेड टू हेड में किसी भी बैट्समैन को कुछ खास नहीं है, सिर्फ पथुम निशंका के अलावा। अब दसुन शनाका को देखिए, इनका रिसेंट ठीक है, दोनों मैचों में एक मैच में इन्होंने चार विकेट निकाले और तेईस रन बनाए, जैसे मैं आपको बता रहा था लास्ट उन्होंने जो वार्म अप मैच खेला था। और जो श्रीलंका में जो लीग हुई थी उसमें भी इन्होंने एक मैच में दो विकेट निकाले, एक मैच में तिरसठ रन बनाए, तो ठीक ठाक है। आप चाहो तो इनको भी ले सकते हो कमिंदु मेंडिस को ड्रॉप करके। हेड टू हेड में इनका भी कुछ खास नहीं है, अट्ठारह का एवरेज है। अब उसके बाद आते हैं हम तीक्षणा। भाई तीक्षणा का आपने आईपीएल देखा होगा, बहुत कुछ खास नहीं था चेन्नई की तरफ से खेलते हुए, लेकिन लास्ट जो इन्होंने वार्म अप मैच खेला, एक ही मैच खेला, उसमें दो विकेट निकाले। आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, लेकिन मैं नहीं लूंगा क्योंकि मेरे पास इससे अच्छा ऑप्शन वनिंदु हसरंगा है। उसके बाद दिलशान मधुशंका लास्ट मैच में दो विकेट निकाले। श्रीलंका जो टी ट्वेंटी लीग हुई थी वर्ल्ड कप के लिए, उसमें इन्होंने एक ही मैच खेला, उसमें दो विकेट निकाले। स्टार्टिंग बॉलिंग कराते हैं और थोड़ा सा इनको स्विंग मिल जाता है, जिसकी वजह से इनको विकेट मिल जाते हैं स्टार्टिंग में, ठीक है। अब आगे हम बात कर लेते हैं आपसे भाई पदिराना। पदिराना को तो शायद कोई ऐसा होगा जो जानता नहीं होगा। चेन्नई की तरफ से खेलते हुए सबने देखा किस तरह से घातक ये बॉलिंग कराते हैं, और आईपीएल में आप देख भी लो, दो विकेट दो विकेट एक विकेट चार विकेट, हर मैच में दो विकेट तीन विकेट निकालते निकालते हैं, तो मस्ट पिक होंगे और इवन कैप्टन वाइस कैप्टन आप इनको कर सकते हो। उसके बाद आपके नुआन तुषारा, नुआन तुषारा का आईपीएल काफ़ी अच्छा रहा था, पिछले चार मैचों में इन्होंने भी सात विकेट निकाले हुए और लास्ट जो वार्म अप मैच खेला था उसमें एक विकेट निकाला था। तो ये प्लेयर है जिसमें जो मैंने आपको बताया कि आपके लिए पथिराना, आपके लिए पथुम निशंका, आपके लिए वनिंदु हसरंगा और कविंदु मेंडिस, ये चार टॉप चॉइसेस है। इसके अलावा आप चाहो तो नुआन तुषारा को ले सकते हो, दिलशान मधुशंका को लेते हो। और इसके अलावा जो मैंने आपको बताया कि आप दसुन शनाका को भी ले सकते हो, क्योंकि लोअर मिडिल ऑर्डर में वो फिनिशर का काम करते हैं, हमेशा 20-25 बॉल अगर खेल जाते हैं तो 40-45 बना देते हैं, और कभी-कभी जब भी बॉलिंग कराने के लिए आते हैं आपको एक दो विकेट हमेशा देके जाते हैं। तो ये श्रीलंका की लाइनअप होगी। बाकी इसके अलावा जो इनका स्क्वाड है इसमें सदीरा है, धनंजय डिसिल्वा है, दुष्मंत चमीरा है और दुनीत है। मेरे हिसाब से इनमें से कोई खेलेगा नहीं, अगर बाई चांस कोई खेल गया तो चमीरा खेल सकते हैं अगर पूरी तरीके से फिट होते हैं। हालांकि अभी वर्ल्ड कप स्क्वाड में है तो फिट ही होंगे, ठीक है। तो ये चीज़ है। अब गाइस आगे हम देख लेते हैं आपकी साउथ अफ्रीका की प्लेइंग 11। तो इसमें आप देखिए आपके डिकॉक और रीजा हेंड्रिक्स ओपनिंग करेंगे, उसके बाद एडन मार्करम है, हेनरिक क्लासन है, डेविड मिलर है। फिर आते हैं आपके स्टब्स, मार्को यानसन, गेराल्ड, उसके बाद आपके केशव महाराज, कगिसो रबाडा और तबरेज शम्सी। ये इनकी लाइनअप है। अब इसमें एक चेंज मेरे को होते हुए दिख सकता है, अगर पिच पेसर्स को हेल्प करती है तो ये तबरेज शम्सी को ड्रॉप करके एक एक्स्ट्रा पेसर को खिला सकते हैं। अब कौन खेलेगा, या तो बाटमैन होंगे या आपके एनरिक नोरकिया होंगे, ठीक है। आप वो क्या करेंगे, कैसा उनका रिसेंट का परफॉर्मेंस है वो मैं आपको आगे दिखाऊंगा। फिलहाल मैं इस प्लेइंग इलेवन के बारे में बात कर लेता हूं। तो गाइस इस टीम में जैसे मैंने आपको बोला दो ही लेफ्टीज हैं, एक आपके डिकॉक और एक आपके डेविड मिलर, बाकी सारे के सारे राइट हैंड बैट्समैन हैं। इसलिए मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि कमिंदु मेंडिस एक दो ओवर बॉलिंग करा सकते हैं। अब इस टीम में आप बॉलर्स देखिए, जेराल्ड और आपके मार्को यानसन और कगिसो रबाडा, ये इनके तीन पेसर्स हैं और ये तीन ही पेसर हैं। इसके अलावा कोई पार्ट टाइम पेसर भी नहीं है जैसे उनके पास दसुन शनाका है, ठीक है। अब अगर इनको एक एक्स्ट्रा पेसर चाहिए तो वो इनको खिलाना पड़ेगा किसकी जगह पर, तबरेज शम्सी की जगह पर। हालांकि तबरेज को ड्रॉप करना थोड़ा सा रिस्की है क्योंकि वो श्रीलंका के अगेंस्ट हमेशा अच्छा करता है, मैं आपको, आपको आगे दिखाऊंगा। अब गाइस इस टीम में से मैंने किस किस प्लेयर को लेना है वो मैं आपको बताता हूं, लेकिन मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि इस टीम की तरफ से डेथ में आपके कगिसो रबाडा बॉलिंग कराएंगे, उनके साथ में जेराल्ड करा सकते हैं, मार्को यानसन कराते हैं लेकिन बहुत कम चांस है। अब इस टीम में से मेरी टीम में कौन कौन से प्लेयर होंगे, तो भाई मैं डिकॉक को लूंगा, रिजा हेंड्रिक्स को लूंगा और एडन मार्करम को लूंगा, इवन हेनरिक क्लासन को भी मैं लूंगा। मेरे को डिकॉक से ना थोड़ी सी कम उम्मीदें हैं। रीजन बताऊं, रीजन आईपीएल में आपने देखा होगा बहुत ही खराब फॉर्म में चल रहा था बंदा, ठीक है। तो इसके लिए आप डिकॉक को ड्रॉप करके जा सकते हो किसके साथ में, डेविड मिलर के साथ में। बट फिलहाल मैंने, फिलहाल मैंने लिया हुआ है क्योंकि आपको विकेट के पीछे भी कोई पॉइंट दे देते हैं। हाँ, अगर हेनरिक क्लासन विकेट कीपिंग करते हैं तो फिर एक अलग बात होगी, फिर आप इनको इजीली ड्रॉप करके किसी एक एक्स्ट्रा बॉलर या डेविड मिलर को ट्राई कर सकते हो। फिर मैं यहाँ से मार्को यानसन को लूंगा और कगिसो रबाडा को लूंगा। जेराल्ड को आप पिक कर सकते हो लेकिन फिलहाल मैं रिकमेंड नहीं कर रहा, ठीक है। अब गाइज इस टीम में से मैंने क्यों किसे लिया हुआ है मैं आपको आगे एक्सप्लेन कर देता हूं। अगर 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 यहां पर स्पिनर्स को हेल्प हुई बहुत ज़्यादा पिच पे तो फिर मैं केशव महाराज को ट्राई करूंगा, अदरवाइज मैं नहीं लूंगा, क्योंकि श्रीलंका के जो बैट्समैन है वो स्पिनर्स के आगे इतने कमज़ोर नहीं है जितना पेसर्स के सामने होते हैं। अब इस टीम में से मैंने क्यों किसे लिया हुआ है आप देख लीजिए। देखिए मैंने डिकॉक को लिया है, हालांकि मैं कंफ्यूज हूँ मेरे को लेना नहीं लेना है, क्यों? क्योंकि आप आईपीएल देख लो, लास्ट का पूरा सीजन आपने देखा होगा, कुछ खास इन्होंने किया नहीं था, बट मैंने जो लिया है सिर्फ और सिर्फ हेड टू हेड को देखते हुए लिया है। लास्ट के दो तीन मैचों में इन्होंने काफ़ी अच्छा किया हुआ है श्रीलंका के अगेंस्ट, इसकी वजह से मैंने लिया हुआ है। रीजा हेंड्रिक्स लास्ट के दो मैच जो इन्होंने खेले आपके वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट अभी लास्ट महीने में काफ़ी तगड़ा परफॉर्मेंस आया। उसके पहले C S A T twenty leagues में भी काफ़ी अच्छा रहा था, हेड टू हेड में भी इनका चालीस का एवरेज है, तो मेरे हिसाब से तो मस्ट पिक है जिस तरह से फॉर्म में है। फिर आता है आपके एडन मार्करम, इनका आईपीएल कुछ खास रहा नहीं था, हालांकि राइट आर्म ऑफ ब्रेक बॉल है, इनको एक आधे ओवर मिल सकता है जब लेफ्टीज होंगे सामने, तो आप इनको ऑलराउंडर के तौर पे देख सकते हो। हेड टू हेड में देखोगे तो छः मैचों में छब्बीस का एवरेज है और चार विकेट भी निकाले हैं, इसलिए बोल रहा हूँ कि आप इनको ऑलराउंडर के तौर पर देख सकते हो। अब गाइस उसके बाद आते हैं आपके हिटमैन हेनरी क्लासन। भाई आईपीएल का बड़ा खतरनाक रहा था, पचास, बत्तीस, बयालीस, लगभग एक आधी मैच को छोड़कर हर मैच में परफॉर्मेंस किया है, लेकिन हेड टू हेड में कुछ खास नहीं है। अब देखो यार एक दो मैचों से आप नहीं बता सकते कि अच्छा खेला नहीं खेला, सिर्फ दो मैच है और एक मैच में फिर भी अट्ठारह इन्होंने बना दिए थे। डेविड मिलर, इनका भी आईपीएल ठीक ठाक रहा था, अच्छा रहा था इवन, क्योंकि इनकी बैटिंग बहुत लेट आती थी इसलिए इनको ज़्यादा मौका मिलता नहीं था, लेकिन जब जब बैटिंग आई इन्होंने अच्छा खासा रन बनाए, मारा है, और यही हाल इनका हेड हेड टू हेड में रहा। हेड टू हेड में भी जब जब इनकी बैटिंग आई इन्होंने तगड़े परफॉर्मेंस किया है। एक में तेईस नॉट आउट, एक में इकतालीस, एक में छब्बीस, नौ रन नॉट आउट भी आपको एक बड़ी इनिंग खेल सकते थे अगर और ज़्यादा बॉलें मिलती तो। ट्रिस्टन स्टब्स, इनका भी आईपीएल ठीक ठाक रहा था, लेकिन बहुत डाउन आते हैं बैटिंग के लिए, तो इसकी वजह से आप स्मॉल लीग में ना लेकर के ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई कर सकते हो। फिर आते हैं आपके मार्को एंसन। मार्को एंसन का आप देखिए आईपीएल उतना कुछ खास रहा नहीं, तीन मैच खेलने को मिले और सिर्फ एक विकेट मिला, ठीक है। उसके बाद साउथ अफ्रीका जो टी ट्वेंटी लीग हुई थी उसमें इन्होंने बहुत अच्छा किया था, रन भी बनाए थे, विकेट भी निकाले थे। अब हेड टू हेड खेला नहीं है। जेराल्ड की बात करें तो इन्होंने दो मैच खेले वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट, दोनों मैचों में दो विकेट निकाले। आईपीएल इनका भी कुछ खास रहा नहीं था, इवन लास्ट के जो मैचेस थे वो तो बहुत ही खराब रहे थे। हेड टू हेड में पहली बार खेलेंगे। केशव महाराज आप देखिए दो मैच खेले आईपीएल में, दो मैचों में दो विकेट निकाले। उसके बाद फिर आते हैं आपके कगिसो रबाडा। भाई ये बंदा ये बंदा जो इसका आईपीएल गया है ना, बहुत ही ज़्यादा ख़राब गया पंजाब के लिए। आप देखो पांच मैचों में सिर्फ दो विकेट, हेड टू हेड देख लो, हेड टू हेड में भी आप देखोगे तो इनके पांच मैचों में सिर्फ तीन विकेट मिले हैं। तो रबाडा का टाइम अच्छा नहीं चल रहा भाई, इसकी वजह से अगर आप ये रिस्क ले सकते हो रबाडा को ड्रॉप करने का तो ये वर्थी रिस्क होगा, क्योंकि रिसेंट में इनको विकेट नहीं मिल रहे, ठीक है। उसके बाद तबरेज शमसी है, तबरेज शमसी का हेड टू हेड मतलब रिसेंट अच्छा नहीं रहा, लेकिन हेड टू हेड काफ़ी अच्छा है।
तीन विकेट यहाँ पर निकाले, तीन यहाँ पर निकाले, एक यहाँ पर निकाला। तो इसकी वजह से मेरे को थोड़ा डाउट है कि ये शायद तबरेज़ शम्सी को ड्रॉप नहीं करेंगे। लेफ्ट हैंड चाइना मैन बॉलर हैं और विकेट टेकिंग बॉलर हैं, अगर खेलते हैं तो आप इनको ज़रूर टीम में रख सकते हो। उसके बाद जो इनका स्क्वाड है उसमें रियान रिकल्टन जो कि मेरे के हिसाब से नहीं खेलेंगे, बार्टमैन है, बार्टमैन ने एक ही मैच खेला वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट, तीन विकेट निकाले, उसके बाद इनको लास्ट के दो मैच में खिलाया नहीं गया था। फिर आते हैं एनरिक नॉर्किया, इनका भी वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट दो मैच खेले, दोनों मैचों में जीरो विकेट रहा। तो इन दो में से कोई एक खेलेगा अगर एक इनको एक्स्ट्रा पेसर की जरूरत पड़ी तो। फिर आपके बिजॉन बिजॉन फॉर्ट्यून है, मेरे हिसाब से खेलेंगे नहीं क्योंकि आपके पास ऑलरेडी महाराज मौजूद है। तो ये इनका स्क्वाड है। अब गाइस दोनों ही टीम्स की प्लेइंग इलेवन की हमने बात कर ली, फिलहाल हम देख लेते हैं प्लेयर बैटल। तो प्लेयर बैटल में अगर हम श्रीलंका के बैट्समैन देखें तो इनको रबाडा और शमशी परेशान करते हैं। किसको? कुशाल मेंडिस को। दोनों ने दो दो बार आउट किया है, बहुत ज़्यादा बॉलें भी नहीं डाली है और रन भी खर्च नहीं करे। तो कुशाल मेंडिस के लिए रबाडा एक बड़ा रिस्क होंगे, इनको खेलना इनके लिए बड़ा चैलेंज होगा। अब अगर हम साउथ अफ्रीका के बैट्समैन की बात करें तो इनको एक ही चैलेंज है, हसरंगा। चाहे आपके रिजा हेंड्रिक्स हों, चाहे मार्करम हो, चाहे मिलर हो, सबको हसरंगा आउट करते हैं। तीनों को दो दो बार आउट किया हुआ है, बहुत कम बॉलें डाल करके। तो हसरंगा आपके लिए बेस्ट चॉइस होंगे इस मैच में कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए। तो ये प्लेयर बैटल हो गई। अब गाइस हम देख लेते हैं कि इस मैच में जब हम ड्रीम टीम बना रहे होंगे ग्रैंड लीग की एक करोड़ रुपए जीतने के लिए, तो कौन कौन से प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट होंगे जो हर बार हेड टू हेड में परफॉर्म करते हैं। तो विकेट कीपर में आप देखोगे तो आपके डिकॉक चार मैचों में चारों बार आपको ड्रीम टीम में दिख रहे हैं। और एक और आपको चीज बता दूं मैं, चार के चार मैच लास्ट के जो दोनों टीम्स के बीच में खेले गए वो साउथ अफ्रीका ने जीते हैं, तो उसी के हिसाब से आपने टीम बनानी है। अब बैटिंग में अगर मैं देखूं तो डिकॉक के साथ साथ मार्करम दूसरे ऐसे प्लेयर हैं जो आपको चार के चार मैचों में ड्रीम टीम में दिख रहे हैं, और इवन दो मैच में तो कैप्टन वाइस कैप्टन भी है मार्करम, ठीक है। तो इस चीज़ को देखते हुए आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर देना। इस मैच में इन्होंने तीन विकेट निकाले थे, रन भी बनाए थे, तो इसलिए ऑलराउंडर के तौर पर आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। उसके अलावा अगर मैं जाऊँ तो आपके हसरंगा चार में से तीन मैचों में ये भी ड्रीम टीम में दिख रहे हैं, ठीक है। उसके अलावा बॉलिंग में आपको नॉर्किया चार में से दो मैचों में दिखेंगे, और केशव महाराज केशव महाराज भी आपको लगभग चार में से तीन मैचों में दिख रहे हैं। तो ये कुछ प्लेयर हैं जो आपको बहुत ज़्यादा हेड टू हेड में परफॉर्म करके दे रहे हैं। रबाडा को देख लो, रबाडा जैसे मैं आपको बोल रहा हूँ हेड टू हेड में कुछ नहीं करता, सिर्फ एक ही मैच में इन्होंने परफॉर्मेंस किया, दो विकेट निकाले, उसके अलावा नहीं परफॉर्म कर पाए, तो इसलिए रबाडा को ड्रॉप करने का रिस्क आप ले सकते हो। तो ये चीज़ है। बाकी अगर आपको फाइनल ग्रैंड लीग की टीम चाहिए तो भाई वो भी मैं आपको टॉस के बाद देता हूँ, ना यूट्यूब पर ना टेलीग्राम पर। अगर आपको ग्रैंड लीग की टीम चाहिए तो वो मिलेगी आपको सिर्फ और सिर्फ मेरे Instagram चैनल पर। तो जिन्होंने अभी तक Instagram पे मुझे फॉलो नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, comment सेक्शन में मैंने अपने Instagram का लिंक दे रखा है, वहां पर जाओ, मुझे फॉलो करो और मेरी प्रोफाइल में FCG grand league team channel join कर लेना। टॉस के बाद आपको बारह टीमें वहां पर मिल जाएंगी। अब गाइस फिलहाल हम बात कर लेते हैं मेरी स्मॉल लीग टीम के बारे में जो इस वक्त मैंने बनाई हुई है। स्मॉल लीग मतलब दो मेंबर, तीन मेंबर, चार मेंबर। अगर ये लीग आप खेलते हो तो इस तरीके की टीम आप बना सकते हो। हालांकि ये फाइनल टीम नहीं है, इसमें चेंजेस होंगे और जो चेंजेस होंगे वो टॉस के बाद मैं आपको बता दूंगा।
विकेट कीपर मैंने क्लासन और डिकॉक को लिया हुआ है। क्लासन तो ठीक है, लेकिन डिकॉक को लेकर मैं अभी भी कंफ्यूज हूँ। बैटिंग में मैंने रिजा हेंड्रिक्स, निशांका और कमिंदु मेंडिस को लिया हुआ है। आप कमिंदु की जगह पर चाहो तो ले सकते हो विकेट कीपर में कुशाल मेंडिस को, ठीक है, या फिर आप निश, निशांका को ले सकते हो, ठीक है। माफ़ कीजिए, निशांका नहीं, एक एक्स्ट्रा बॉलर दिलशान मधुशंका को। ऑलराउंडर सेक्शन में एडन मार्करम को लिया हुआ है, यानसन को लिया हुआ है और वनिंदु हसरंगा को लिया है। बॉलिंग में मैंने कगिसो रबाडा, जेराल्ड और आपके पतिराना को लिया हुआ है। आप जेराल्ड की जगह पर चाहो तो ले सकते हो महाराज को, या फिर श्रीलंका अगर पहले बॉलिंग करा दी है तो आप ले सकते हो नुआन तुषारा को। तो ये चीज़ है। अभी मैं पूरी तरीके से ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको टॉस के बाद मिलेगी जब पिच रिपोर्ट आ जाएगी, प्लेइंग इलेवन आ जाएगी, तो वो जो आपकी फाइनल टीम होगी वो आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। तो भाई जाओ, वीडियो खत्म हो चुका है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, comment सेक्शन में लिंक से जाकर अभी के अभी टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, वहाँ पर आपको फ्री गिव, फ्री टीम और बहुत सारा आपको सब कुछ फ्री मिलने वाला है। तो मिलते हैं टेलीग्राम पर, बेस्ट ऑफ लक।